हालो केट्स, वालकम टी दूतुमाम्स ओनलाइन क्लास बच्चों, आज हम आपकी क्लास थर्ड की इंग्लिश के टेक्स्ट बुक के पेस नमबर 88 पर दी हुई पोईम बग्स करेंगे देखो बच्चों, यहां लिखा है बग्स बग्स का मीनिंग है छोटे कीडे बच्चों, लास्ट क्लास में हमने इसी पोईम को रिसाइट किया था अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है आप उस वीडियो को जरूर देखे और पोईम को रिसाइट जरूर करें सबसे पहले देखो, यहाँ पर कुछ पिच्चर्ज नजर आ रही होंगे आपको हमें क्या करना है, हमें इनके यहाँ पर नाम चूज करने है इन बॉक्स में से और यहाँ पर लिखने है यह इसका क्या नाम है? बटरफ्लाई, वेरी गुड, त्स राइट हीर यह अपने लिख दिया, बटरफ्लाई, ऐसे ही आपको अपनी बुक में लिखना है अब यह बताईए, यह क्या है? यहाँ पर लिखा हूँ है, कॉक्रोच, लेडी बग, ग्रास होपर, बटरफ्लाई इन में से क्या है यह? यहाँ लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे, लेडी बग, यह लिख दिया, लेडी बग, अब देखेंगे, यह क्या है? कॉक्रोच, वेरी गुड, यहाँ लिखेंगे, कॉक्रोच यह हो गया next बच्चा कौन सा? grasshopper यहाँ पर लिखेंगे grasshopper यहाँ से यह लिख दिया हमने grasshopper now tell me which of these bugs do you see in or around your home or school कि इन में से कौन से bugs होता है? छोटे कीडे चीक है? यह देखो इसका नाम भी है बग्स छोटे कीडे इन में से कौन से छोटे कीडे आप अपने आसपास देखते हो घर पर या फिर school में यह देखिऊ हूँ यह butterfly यह भी cockroach भी देखा हुआ है रहा और यह पहरी गुद यह भी देखा हुआ है which of these bugs do you like or dislike and why इन में से कौन सा bug, कौन सा छोटा कीडा आप like करते हैं, पसंद करते हैं और कौन सा डिस like करते हैं, ना पसंद करते हैं अधिकतरों का होगा यह वाली है ना butterfly सब को पसंद होती है कुछों को यह lady bug भी पसंद होती है क्या cockroach पसंद होता है आपको like करते हो cockroach को नहीं करते और grasshopper को कुछ पच्चे क्या करते है, ग्रास अपर को पकड़ के और उसको खेल बनाने ते है, धागे में लपेट के, ना वेरी बैड, बहुत गलत होता ही है, किसी भी जीव को हमें परेशान नहीं करना चाहिए, है ना ओके, now come on next page, look at this picture a wife with a glass and with a ladybug on his finger and one ladybug is in the glass एक लड़का है जिसके हाथ में एक glass है और एक ladybug है finger पर और एक ladybug उसके glass में भी है है ना, and there are so many bugs on the ground, ground पर भी बहुत सारे bugs हैं, छोटे-छोटे केडे हैं ओके, let's read the point, अब हम इसको read करेंगे और इसकी translation भी करेंगे I like bugs, मैं पसंद करता हूँ या करती हूँ bugs, मतलब छोटे केड़ों मैं छोटे केडों को पसंद करती हूँ, black bugs, काले केडों को, green bugs, हरे केडों को bad bugs, बुरे केडों को, mean bugs, mean भी होते हैं, बुरे होते हैं, जो अच्छे नहीं होते हैं, mean bugs भी बुरे केड़े any kind of bugs, किसी भी प्रकार के छोटे कीडों को, अब bug in a rug, रग होती हैं, बुरे, कंबल चोटा, या फिर छोटे कट पीस हो जाते हैं, जो हम पैर पहुंचने के लिए या फिर आसन टाइप बना लेते हैं, उनको हम रग बोलते हैं, बुरे को भी रग बोलते हैं a bug in a rug, मतलब बोरी में छोटा कीड़ा हो, a bug in the grass, या फिर घास में छोटा कीड़ा हो, a bug on the sidewalk, sidewalk होती है, footpath, या फिर footpath पर छोटा कीड़ा, a bug in a glass, glass के अंदर छोटा कीड़ा, I like bugs, मैं छोटे कीडों को पसंद करती हूं round bugs, round means goal bugs, goal छोटे कीड़े, shiny bugs, चमकदार, छोटे कीड़े, fat bugs, मोटे छोटे कीड़े, buggy bugs, मतलब जो परेशान करने वाले कीड़े होते हैं, उनको big bugs, बड़े कीड़ों को, बड़े, जो छोटे कीड़ों में भी जो बड़े होते हैं, वो वाले छोटे कीड़ों को ladybugs ladybugs क्या होती है यह दिखाई थी ना आपको मैंने ladybugs को I like bugs मैं पसंद करती हूँ bugs को और यह किस ने लिखी है Margaret Weiss Brown ने लिखी हुई है यह point ठीक है इसको translate करेंगे और you have to write down in your notebook आपको अपनी notebook में भी लिखनी है अपको ने यह point